नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। महाराष्ट्र सरकार में सत्ता संघर्ष चल रहा है और इस बीच शिवसेना को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल ED की कार्रवाई महाराष्ट्र में देखने को मिली है। सहकारी चीनी मिलों को लेकर ये बड़ी कार्रवाई ED ने की है, जिसमें शिवसेना के नेता अर्जुन खोतकर की 78 लाख 38 करोड़ की संपत्ति को ED ने जब्त कर लिया है। जिस तरह से ED लगातार महाराष्ट्र में छानबीन कर रही है और ED का शिकंजा खासतौर पर चीनी कारखानों में जिस तरह से बड़े घोटाले हुए हैं उसको लेकर लगातार maha vikas aghadi के नेताओं पर है और इसी कड़ी में अब शिवसेना के नेता अर्जुन खोतकर की मुश्किलें भी बढ़ चुकी हैं और इसके चलते जाहिर तौर पर मुश्किलें uddhav thackeray की भी बढ़ सकती हैं, क्योंकि अब ED ने इस पूरे मामले में 78 लाख 38 करोड़ रुपए की संपत्ति है अर्जुन खोतकर की, जिसे जब्त किया है। तो एक तरफ महाराष्ट्र में सियासी घमासान जारी है, जिस तरह से मुख्यमंत्री uddhav thackeray की सत्ता पर खतरा मंडरा रहा है और ऐसे में जहां शिवसेना एक तरफ ये आरोप लगा रही है कि Eknath Shinde के गुट में जो विधायक पहुंचे हैं वो दरअसल ED की जांच से डरकर पहुंचे हैं, ED का डर उन्हें दिखाया गया है और इस तरह से Eknath Shinde ने उन्हें अपने खेमे में किया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर तमाम जो अलग-अलग मामले महाराष्ट्र में निकलकर सामने आ रहे हैं उसमें केंद्रीय जांच एजेंसी ED की कार्रवाई लगातार जारी है और इसी कड़ी में अब ED ने शिवसेना नेता अर्जुन खोतकर को रडार पर लिया है। एजेंसी ने खोतकर के पास से 78 लाख 38 करोड़ रुपए की ये संपत्ति है जो जब्त की है। वहीं ED ने जालना सहकारी चीनी कारखाने की भूमि, एक आवासीय संयंत्र और खोतकर से जुड़े एक इमारत और संरचना को भी जब्त कर लिया है, जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है। साथ ही ED ने यह भी कहा है कि महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक ने सहकारी चीनी मिलों की अवैध नीलामी से जुड़े मामले में पीएमएलए के तहत ये कार्रवाई की है। ED ने अपने ऑफिशियल अकाउंट पर भी इस बात की जानकारी दी है कि ED ने दरअसल महाराष्ट्र में शिवसेना के नेता अर्जुन खोतकर पर इस तरह से शिकंजा कसा है, उनकी इतने करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया गया है। पूरा मामला जो है वो सहकारी चीनी मिलों की अवैध नीलामी से जुड़ा हुआ है, जिसमें अब ED ने बड़ा एक्शन लिया है। आपको ये बता दें कि ED ने दो महीने पहले ही चीनी मिलों पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया था। वहीं एजेंसी ने आपको बता दें जालना जिला कलेक्टर को लेटर लिखकर फैक्ट्री पर रोक लगाने का भी आदेश दिया था और जानकारी के मुताबिक कारखाने का उपयोग बिक्री और लेन देन तक ही सीमित था। पिछले कई दिनों से ED इस मामले में जांच कर रही है, जबकि रामनगर शुगर फैक्ट्री कदाचार मामले में अर्जुन खोतकर की भी जांच कर रही है। हालांकि आज एजेंसी ने फैक्ट्री की जमीन को भी जब्त कर लिया है। तो ये फिलहाल बड़ी जानकारी महाराष्ट्र से निकलकर सामने आ रही है, जहां एक तरफ सियासी संकट महाराष्ट्र में गहराया हुआ है, उद्धव की सरकार खतरे में है, जहां एक तरफ मुख्यमंत्री uddhav thackeray, शिवसेना के नेता Sanjay Raut, आदित्य ठाकरे, तमाम ये नेता सरकार बनाने की जद्दोजहद में लगे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय जांच एजेंसी ED के रडार पर अब शिवसेना के नेता अर्जुन खोतकर हैं, जिनकी लगभग अठहत्तर लाख अड़तीस करोड़ की ये संपत्ति है जिसे जब्त किया गया है। बड़ा शिकंजा इस पूरे मामले में अर्जुन खोतकर पर कसा गया है। आपको ये बता दें कि 2019 में इस पूरे मामले में एफआईआर दर्ज की गई थी। Mumbai पुलिस की वित्तीय अपराध शाखा द्वारा 26 अगस्त 2019 को एफआईआर के आधार पर ED ने ये पीएमएलए के तहत जो जांच है ये शुरू की थी और ये एफआईआर 22 अगस्त 2019 को Mumbai जो हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक दर्ज की गई थी। तो महाराष्ट्र में हाईकोर्ट के आदेश पर यह एफआईआर दर्ज हुई थी और इसके आधार पर ED ने इस पूरे मामले में केस दर्ज किया पीएमएलए के तहत, जिसके बाद अब ये पूरी कार्रवाई हुई है। हालांकि ये पहली कार्रवाई अर्जुन खोतकर के खिलाफ नहीं है, बल्कि इससे पहले भी शिवसेना के नेता अर्जुन खोतकर ED की रडार पर आ चुके हैं और इससे पहले BJP के नेता किरीट सोमैया ने अर्जुन खोतकर पर 100 करोड़ के घोटाले का आरोप लगाया था और इस पर अर्जुन खोतकर ने हालांकि उस वक्त अपनी सफाई पेश की थी और इसके कुछ दिन बाद ही ED ने अर्जुन खोतकर के जालना के निवास स्थान और उनसे जुड़े जालना कृषि उत्पन्न बाजार समिति का के कार्यालय पर छापा मारा था। इस तरह से उन पर कार्रवाई भी पहले हो चुकी है। आपको ये बता दें कि maha vikas aghadi सरकार के कुछ मंत्री और नेताओं पर लगातार ED की ये छापेमारी जारी है। महाराष्ट्र में किस तरह से बड़े-बड़े घपले और घोटाले हुए हैं, इसका उदाहरण के तौर पर अगर देखा जाए तो आपको बताते हैं जो maha vikas aghadi सरकार में मंत्री रहे हैं, फिर चाहे वो अनिल देशमुख हों या फिर नवाब मलिक हों, अलग-अलग भ्रष्टाचार के मामले में वो फिलहाल जेल में बंद हैं। जहां अनिल देशमुख पर हर महीने 100 करोड़ रुपए वसूली का आरोप लगा है, तो वहीं आपको बताते हैं नवाब मलिक सीधे डी कंपनी से जुड़े हुए हैं, जो दाऊद के गुर्गे हैं, उनसे दरअसल जमीन की खरीद फरोख्त का मामला है, जिसमें फिलहाल नवाब मलिक सलाखों के पीछे हैं। और सिर्फ ये दो नेता ही नहीं बल्कि इसके अलावा लंबी चौड़ी फहरिस्त है नामों की जो maha vikas aghadi सरकार के नेता हैं, जो अलग-अलग घोटालों में फंसे हुए हैं। आ, किसी ने जमीन का घोटाला किया है तो किसी ने अवैध तरीके से बिल्डिंग का निर्माण किया है, तो किसी ने गरीबों की जमीन हथियाई है। ये तमाम अलग-अलग मामले हैं जिस तरह से ED, सीबीआई और आयकर विभाग तमाम अलग-अलग मामलों में जांच कर रहा है। एक के बाद एक तमाम घोटाले उजागर हो रहे हैं और इसी कड़ी में अर्जुन खोतकर का ये जो सहकारी चीनी मिल है उससे जुड़ा ये पूरा मामला है। हालांकि इसी मामले में आपको ये बताते हैं कि महाराष्ट्र में सहकारी चीनी मिल मामले में ही जो महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं Ajit pawar, वो भी फंसे हुए हैं। और ये जो घोटाले हैं ये सिर्फ और सिर्फ इन नेताओं तक सीमित नहीं हैं, बल्कि ये जो घोटाले हैं इन तमाम नेताओं ने अपने परिवार, अपने करीबी रिश्तेदार और अपने करीबियों के जरिए इन तमाम घोटालों और भ्रष्टाचार को अंजाम दिया है। हर एक मामले में कहीं ना कहीं जो तार हैं, जो लिंक हैं, वो तमाम नेताओं के रिश्तेदार, तमाम नेताओं के करीबी परिवार के लोगों तक पहुंच रहे हैं। फिर चाहे बात Ajit pawar की की जाए, फिर चाहे बात नवाब मलिक की की जाए या फिर अनिल देशमुख की की जाए। और कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में भी जिस तरह से अर्जुन खोतकर शिकंजे में आए हैं, आपको ये बताते हैं कि जालना का ये पूरा मामला आखिर है क्या। दरअसल जालना का ये कारखाना अर्जुन खोतकर के करीबी जुगल किशोर तापड़िया को बेचा गया और लेकिन इसके लिए रकम जो है वो अर्जुन सुगर्स के माध्यम से दी गई थी। उन्नीस सौ चौरासी में ये कारखाना बना था। दस हजार सदस्यों वाली इस कंपनी के पास बहुत बड़ी जमीन होने की वजह से इसकी बिक्री की कोशिशें शुरू हैं, इसलिए इसकी बिक्री में घोटाले किए जाने का आरोप लगाया गया है। लातूर के रहने वाले मणिकराव जाधव नाम के शख्स ने इस बारे में पहली शिकायत दर्ज कराई थी। ये मामला अन्ना हजारे, मेधा पाटकर द्वारा भी उठाया जा चुका है और ये मामला BJP की ओर से भी उठाया गया है। इस कंपनी को पहले तापड़िया और उसके बाद पद्माकर मूल्य ने खरीदा, लेकिन इस खरीद फरोख्त की प्रक्रिया में हेराफेरी होने की बात सामने आई। इसकी जांच अब ED के द्वारा की जा रही है। तो इस तरह से ये पूरा मामला सामने आया। अर्जुन खोतकर ने हालांकि इस पर सफाई दी और ये उनकी तरफ से कहा गया कि जो किरीट सोमैया ने आरोप लगाए हैं वो पूरी तरीके से निराधार हैं। उन्होंने जमीन का मूल्यांकन करने वालों के साथ सांठगांठ कर जमीन की कम कीमत तय करने के लिए आरोप को सिरे से खारिज कर दिया। उन्होंने बैंक में गिरवी रखी गई प्रशासन की जमीन को छुड़ाने के नाम पर जमीन हड़पने के आरोप को भी निराधार बताया। तो इस तरह से आ, कहीं ना कहीं अपने ऊपर लगे आरोपों पर सफाई दी, लेकिन कुल मिलाकर फिलहाल ED इस पूरे मामले में जांच कर रही है, जिसमें अब ED ने बड़ा एक्शन लिया है और ये अवैध नीलामी से जुड़ा पूरा मामला है, जिसमें ED ने अब अर्जुन खोतकर की अठहत्तर लाख अड़तीस करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया है। इसके पूरे मामले में जो ED की ओर से जानकारी दी गई है उसमें साफ तौर पर ED ने ये कहा है कि महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक द्वारा सहकारी चीनी मिलों की अवैध नीलामी से जुड़े एक मामले में पीएमएलए के तहत सवरगांव हड़प तालुका और जिला जालना महाराष्ट्र में जालना सहकारी सहकार कारखाना लिमिटेड की भूमि, भवन और संरचना, इसके अलावा जो उससे जुड़े संयंत्र है और मशीनरी जो है उसे दरअसल जब्त किया गया है। ये जानकारी ED की ओर से दी गई है। तो इस पूरे मामले में ED का जबरदस्त एक्शन महाराष्ट्र में देखने को मिला है। तो uddhav thackeray के लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक तरफ महाराष्ट्र में छाया सियासी संकट जो uddhav thackeray के लिए हर एक घड़ी परेशानी का सबब बन रहा है, किस तरह से सत्ता जाने वाली है, सरकार गिरने वाली है और उस सरकार को बचाने के लिए जद्दोजहद लगातार जारी है। लेकिन दूसरी तरफ ED का एक्शन भी लगातार महाराष्ट्र में देखने को मिल रहा है, जहां एक के बाद एक जो तमाम शिवसेना और maha vikas aghadi नेताओं के घोटाले हैं वो उजागर हो रहे हैं, उसमें जांच का दायरा बढ़ रहा है और एक के बाद एक तमाम नेता रडार पर आ रहे हैं। और इसी कड़ी में अब शिवसेना के ये बड़े नेता अर्जुन खोतकर ED की रडार पर आ चुके हैं। आने वाले वक्त में देखना होगा कि और ED इस पूरे मामले में क्या छानबीन करती है और क्या अर्जुन खोतकर की गिरफ्तारी इस पूरे मामले में होगी, चूंकि अब संपत्ति को जब्त कर लिया गया है। आगे की जांच इस पूरे मामले में ED करेगी। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।